तो दोस्तों आज है ट्वेंटी सेकेंड सितंबर 2022। मार्केट के अंदर आज बहुत ही ज़्यादा वॉलेटिलिटी हमें देखने को मिला, जहां पे निफ्टी शुरुआत के समय पे गैप डाउन ओपनिंग दिया सत्रह हज़ार छह सौ नौ रुपये पे। कुछ समय के लिए थोड़ा बहुत रिकवर भी किया था, उसके बाद जब गिरावट शुरू हुआ एकदम सीधा सीधा नीचे पहुंच गया सत्रह हज़ार पाँच सौ पचास की लेवल पे। मतलब आज भगवान ने बचा लिया ये लेवल ब्रेक होने से। अगर ये लेवल आज ब्रेक हो जाता, मतलब सत्रह हज़ार पाँच सौ का लेवल ब्रेक हो जाता, तो निफ्टी दोस्तों काफ़ी नीचे तक पहुँच सकता था। ऐसा नहीं हुआ, वहाँ से बाउंस बैक किया, थोड़ा बहुत यहाँ पे रिकवर होने के साथ साथ जो लास्ट डे का क्लोजिंग प्राइस था यानी अप्रॉक्सीमेटली सत्रह हज़ार सात सौ बीस के आसपास थोड़ा रेजिस्टेंस फेस किया और एंड के समय पे थोड़ा कमजोरी हमें देखने को मिला, जहां पे nifty50 क्लोजिंग दिया आज की डेट पे सत्रह हज़ार छह सौ उनतीस पॉइंट पे ऑलमोस्ट आधा परसेंट के आसपास गिरावट के साथ। जो लास्ट डे मैं आपको बार बार बोल रहा था कि banking sector, non banking sector, IT sector अभी गिरेगा, आज आप देख सकते हो वैसा ही हुआ बैंक निफ्टी के अंदर, जहां पे ऑलमोस्ट एक से डेढ़ परसेंट के भीतर गिरावट, जो कि नॉन बैंकिंग सेक्टर वहां पे भी गिरावट और उसके साथ साथ आईटी सेक्टर के अंदर भी आज गिरावट देखने को मिला। बाकी अगर हम बात करें सेक्टर में कोई बहुत बड़ा गिरावट नहीं, बहुत सारे सेक्टर आज पॉजिटिव में भी क्लोजिंग दिया। तो बात ये था कि देखिए अगर 75 बीपीएस के आसपास जो REPO RATE HIKE हो जाता तो वो अलग बात था, उस केस में मार्केट के अंदर इतना बड़ा गिरावट होने का कोई पॉसिबल चांस नहीं था। बट एक्चुअल में देखिए उन्होंने साथ साथ कुछ और भी बात बोला। तो देखिए ये यहाँ पे आप देख सकते हो, Fed again hikes interest rate by 75 BPS in aggressive bid to fight inflation. तो ये तो बहुत लोग यहाँ पे पहले से ही एनालिस्ट जो कि गेस कर लिया था कि चलो हाँ इतना हाइक हो सकता है, बट उन्होंने साथ साथ ये भी जुड़ दिया कि आगे जब FOMC का मीटिंग होगा वहाँ पे आगे भी REPO RATE HIKE किया जाएगा। साथ ही साथ जो इनका जो, अ, प्रीवियस, अ, स्टेटमेंट था कि my colleagues and I are strongly committed to bringing inflation back down our two percent goal, ये जो स्टेटमेंट पहले भी दिया था, जो कि एक बहुत बड़ा इवेंट चल रहा था उस टाइम पे भी हमने देखा था कि मार्केट का एकदम धज्जी उड़ा दिया था, और आज की डेट पे भी दोस्तों मतलब लास्ट नाइट को भी ये स्टेटमेंट देने के बाद यूएस मार्केट के अंदर स्पेशली पूरा का पूरा तहलका मच गया। मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि लास्ट नाइट को क्या हुआ था। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यूएस मार्केट ये स्टेटमेंट के बाद एकदम से गिर गया था, फिर देखिए एकदम ऊपर चला गया ऑलमोस्ट तीन चार परसेंट ऊपर, मतलब एकदम लोअर साइड से लेकर अपर साइड की बात करें। फिर देखिए एकदम जब गिरावट शुरू हुआ एकदम नीचे देखिए कहाँ से कहाँ पहुंच गया। आज की डेट पे बात करें तो फिलहाल देखिए Dow Jones फ्यूचर के अंदर थोड़ा बहुत पॉजिटिव देखने को मिला, कोई बहुत बड़ा पॉजिटिव नहीं, अभी लगभग zero point zero eight percent के आसपास पॉजिटिव में ट्रेड करा है Dow Jones फ्यूचर। तो आज भी रात को कुछ भी हो सकता है और इसका एक बहुत बड़ा इंपैक्ट दोस्तों हमें करेंसी मार्केट के अंदर देखने को मिला। मैं आपको लेकर चलूंगा एक एक करके, उसके पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि नवंबर दिसंबर पे भी यहाँ पे REPO RATE HIKE करने का एक बहुत बड़ा, अ, यहाँ पे स्टेटमेंट भी दिया। तो आप, आप देख सकते हो नवंबर में फर्स्ट और सेकंड दो दिन का FOMC की मीटिंग चलेगा, सेकंड नवंबर पे उसका आउटकम निकलेगा, साथ ही साथ दिसंबर पे मतलब डेढ़ महीने के भीतर दोस्तों दो दो बार यहाँ पे REPO RATE HIKE करने का क्लियर कट इंडिकेशन दे दिया। तो जिस वजह से बेसिकली मार्केट के अंदर इतना ज़्यादा वॉलिटिलिटी, इतना ज़्यादा तबाही हमें देखने को मिला। दिसंबर भी थर्टीन फोर्टीन को दोस्तों FOMC का मीटिंग होगा, तो जिस वजह से मार्केट आगे भी काफ़ी यहाँ पे बोल सकते हो हार्ड होने जा रहा है। स्पेशली अगर हम बात करें अक्टूबर के महीने पे कुछ नहीं, इवेंट वगैरह कुछ भी नहीं है, बट उसके बाद नवंबर दिसंबर जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट होने जा रहा है। तो उसके बाद देखिए आज की डेट पे इंडियन करेंसी अपना सबसे ज़्यादा लो वैल्यूएशन तक पहुंच चुका है। मतलब आज इंडियन करेंसी या ये अदानी ग्रुप का कोई stock पता नहीं चल रहा था, क्योंकि आप देख सकते हो अभी लगभग 80.88 आईएनआर ट्रेड कर रहा है वन डॉलर के अगेंस्ट में लगभग एक परसेंट की तेज़ी। आप समझ सकते हो कोई करेंसी के लिए एक परसेंट की तेज़ी बहुत ज़्यादा होता है, मैसिव। पाँच दिन की बात करें तो आप देख सकते हो चार्ट पैटर्न इंडियन करेंसी किस लेवल से बड़ा है। तो डेफिनेटली दोस्तों ये कभी भी अच्छी अच्छी बात नहीं है। बाकी अगर हम बात करें फ्यूचर हमने चेक कर लिया, अभी कुछ टाइम पहले यूरोपियन मार्केट ओपन हुआ था और यूरोपियन मार्केट के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा हमें यहाँ पे वॉलिटिलिटी आप देख सकते हो मिल रहा है। कुछ कुछ जगह पे काफ़ी गिरावट भी हुआ है, जैसे कि डैक्स हो गया, एफ टी एस ई हंड्रेड हो गया, सी एस ई फोर्टी हो गया, यूरो स्टॉक्स fifty, F T S E M I B, सारे के सारे इंडेक्स अभी नेगेटिव में चल रहा है। साथ ही साथ अगर हम देखें निफ्टी फ्यूचर तो यहाँ पे आप देख सकते हो निफ्टी फ्यूचर अभी लगभग सत्रह हज़ार छः सौ दस के आसपास ट्रेड करा है, जो कि आज जहाँ पे निफ्टी क्लोजिंग दिया सत्रह हज़ार छः सौ उनतीस पॉइंट, उससे थोड़ा सा नीचे। अब देखिए आज रात पे पता चल जाएगा आपको क्या अल्टीमेटली होने जा रहा है, क्योंकि देखिए डॉलर इंडेक्स की बात करें ये बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, जो कि लास्ट नाइट पे ही हमने देखा था एक सौ दस डॉलर क्रॉस कर गया था, आज ऑलमोस्ट एक सौ ग्यारह डॉलर के आसपास ट्रेड करे डॉलर इंडेक्स। बट अच्छी बात साथ साथ ये भी है कि कम्युनिटी मार्केट के अंदर कोई बहुत बड़ा चेंजेस देखने को नहीं मिला। अगर यहाँ पे चेंज हो जा तो बहुत ज़्यादा इंपैक्ट आपको देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ऑयल प्राइस के अंदर कोई बहुत बड़ा मूवमेंट देखने को नहीं मिला, तो जिस वजह से बेसिकली आज एशियन पेंट्स पेंट सेक्टर के अंदर काफ़ी अच्छा खासा आपको तेज़ी देखने को मिला। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स था जो कि आज हमें उसका इंपैक्ट share market के अंदर देखने को मिला। अभी दोस्तों हम बात करेंगे कि टेक्निकल चार्ट पैटर्न वाइज आपका आगे का रणनीति क्या हो सकता है। कल के लिए कुछ इंपॉर्टेंट जो कि यहाँ पे आपको जानकारी स्ट्रैटेजी दे दूंगा। तो चलिए सीधा सीधा हम चलते हैं टेक्निकल चार्ट पैटर्न के ऊपर। तो दोस्तों यहाँ पे आपके सामने ओपन है निफ्टी फिफ्टी का जो कि इंट्राडे का चार्ट पैटर्न, साथ में मैं लास्ट डे यानी येस्टरडे का चार्ट पैटर्न भी ओपन किया। दोस्तों लास्ट कुछ टाइम से मैं आपको एक चीज़ बार बार यहाँ पे कहा था, याद होगा आपको कि कोई इंपॉर्टेंट लेवल जब उसके पहले एक सपोर्ट लेवल बनता है और वो सपोर्ट लेवल जब बाद में ब्रेक होकर नीचे चला जाता है तो वही सपोर्ट लेवल पे वही स्टॉक्स या वही इंडेक्स बाद में क्या होता है वहीं पे रेजिस्टेंस फेस करता है। तो आज की डेट पे आपने देख लिया जो कि लास्ट डे यानी येस्टरडे के दिन जिस लेवल पे निफ्टी को स्ट्रांगली सपोर्ट मिला था यानी अप्रॉक्सीमेटली सत्रह हज़ार सात सौ का लेवल आज की डेट पे आप देख सकते हो। शुरुआत के समय पे वहाँ पे भी रेजिस्टेंस फेस किया, उसके बाद देखिए एंड के समय पे वहाँ पे स्टिल रेजिस्टेंस फेस किया। मतलब आज तो दोस्तों बुरी तरह मैं बच गया। मैं आपको एक छोटा सा कहानी बोलता हूँ कि लास्ट डे मैं एक कॉल बाय करने का यहाँ पे प्लान किया था, भगवान ने बचा लिया कि मैं नहीं बाय किया। तो आज की डेट में मालूम है कल जब मैं वो प्लान किया था तब उसका कॉल का प्राइस चल रहा था दो सौ तीस, आज जब मैं दोपहर को देख रहा था ग्यारह बारह बजे के आसपास उस कॉल का प्राइस पहुंच चुका था नौ दस रुपये और अभी एंड होते होते उसका प्राइस पहुंच गया पच्चीस पैसे पे। मतलब मेरा तो बुरी तरह से एकदम धजे उड़ जाता। एनीवे ऐसा नहीं हुआ। तो फिलहाल मैं सभी को रिकमेंड करता हूँ इसलिए कि स्पेशली एक्सपायरी के दिन या इतना हाई वॉलेटाइल मार्केट में, जैसे कि आपको मालूम था पहले से कि बहुत ज़्यादा रिस्क होगा, जितना हो सके ट्रेडिंग से दूर रखिए और गलती से भी थर्सडे के दिन उस दिन का जो एक्सपायरी है उसमें बाई सेल मत करना, ठीक है। अगर आपको करना है तो दूसरे जो एक्सपायरी है उसमें बाइक सेल कर सकते हो। तो फिलहाल अगर हम बात करें निफ्टी फिफ्टी का, ये लास्ट कुछ दिनों का जो कि चार्ट पैटर्न है, आज तो फिलहाल सत्रह हज़ार पाँच सौ का लेवल यहाँ पे निफ्टी को बचा लिया। इवन लास्ट काफ़ी दिनों से हमने देखा था इसी लेवल के आसपास जो कि स्ट्रांगली सपोर्ट मिला निफ्टी फिफ्टी को, ठीक है। तो निफ्टी फिफ्टी पूरा पूरा कोशिश करेगा कल भी यहाँ पे स्टेबल होने के लिए, इसके ऊपर ही क्लोज देने के लिए। तो शुरुआत के समय पर ध्यान से सुनना, कल के लिए मैं स्ट्रैटेजी बता रहा हूँ, ठीक है।
अगर शुरुआत के समय मार्केट खुलते खुलते निफ्टी का पोजीशन ऑलमोस्ट सत्रह हज़ार साढ़े चार सौ से लेके सत्रह हज़ार यहाँ पे समझ लीजिए कि चार सौ सत्तर में पहुँच गया, तो इस लेवल पे पहुँचने से आप यहाँ पे कॉल बाई कर सकते हो। शुरुआत के समय पे निफ्टी का जो नेचर रहेगा ऊपर की तरफ पुल बैक करना, बट दोपहर को या एंड के समय पे अगर इसी लेवल पे आया तो गलती से कोई भी कॉल बाई मत करना। मैं ये शुरुआत के समय पे बोल रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि अगर दोपहर को आया तो इस लेवल ब्रेक होने का पूरा पूरा चांस रह जाएगा। अब बात करेंगे ऊपर की साइड में, ऊपर की साइड में जो आपका लेवल रहेगा सत्रह हज़ार सात सौ, जहाँ पे आज हमने देखा सत्रह हज़ार सात सौ तीस पकड़ लीजिए यहाँ पे, ठीक है, सत्रह हज़ार सात सौ तीस जहाँ पे स्ट्रांगली आज रेजिस्टेंस फेस किया। तो इस लेवल के ऊपर अगर निफ्टी कल निकल जाता है, वहाँ पे आपको स्टेबल नजर आ रहा था, तो उस केस में दोस्तों निफ्टी काफ़ी ऊपर तक पहुँच सकता है, ऑलमोस्ट सत्रह हज़ार साढ़े आठ सौ तक पहुँच सकते हो, तो आपको एक लगभग सौ डेढ़ सौ पॉइंट के आसपास यहाँ पे एक बढ़िया ट्रेड मिल जाएगा। तो ये दो कॉल का ट्रेड मैं आपको बता दिया। अब बात करेंगे पुट के केस में। अब देखिए आज की रात में जो यूएस मार्केट का क्लोजिंग होगा वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा कल मार्केट के लिए। तो जिस वजह से अगर समझ लीजिए कि आज यूएस मार्केट पॉजिटिव में ओपन हुआ, मतलब पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया, तो कल उस केस में इंडियन मार्केट भी पॉजिटिव में या काफ़ी गैप अप ओपनिंग हो सकता है। तो ऊपर की साइड में अगर हम बात करें, अगर यहाँ पे एक बहुत ज़्यादा गैप ओपनिंग दे दिया, समझ लीजिए कि सत्रह हज़ार नौ सौ या अठारह हज़ार के आसपास, ठीक है, इतना गैप ओपनिंग देना काफ़ी टफ रहेगा, बट फिलहाल मैं बोल रहा हूँ आपको समझाने के लिए, अगर गैप ओपनिंग दे दिया तो उस केस में मैं आपको बोलूँगा कि लगभग सत्रह हज़ार नौ सौ या आठ सौ की लेवल से आप पुट बाई कर सकते हो। बट कल के लिए मैं बोलूँगा कॉल ऑप्शन पे ही जो कि आपको स्विच करना सबसे बेटर ऑप्शन रहेगा। तो ये दो निफ्टी के केस में बोल दिया, बट अगर आप इसका वन डे का चार्ट पैटर्न देखोगे मार्केट बहुत ही ज़्यादा आपको वॉलेटाइल नजर आएगा। तो लोअर साइड में वही जो कि सत्रह हज़ार पाँच सौ से लेकर साढ़े चार सौ का लेवल जो कि यहाँ पे निफ्टी को बार बार रोक रहा है, निफ्टी पूरा पूरा कोशिश करेगा इसी लेवल के ऊपर रहने के लिए। एटलीस्ट थर्टी सितंबर के पहले तक तो रहेगा ही, क्योंकि थर्टी सितंबर को जो कि आरबीआई का एमपीसी का मीटिंग है, तो वहाँ पे भी REPO RATE HIKE होगा उसके मीटिंग के दौरान, तो उसके पहले यहाँ पे रोकने की पूरा पूरा कोशिश करेगा जरूर। तो अब देखना ही है कि निफ्टी का पोजीशन क्या होता है। अब बात करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट बैंक निफ्टी। आज बेसिकली बैंक के अंदर दोस्तों भारी भरकम गिरावट, जो कि लास्ट कुछ दिनों से मैं आपको बोल भी रहा था कि बैंक निफ्टी के अंदर गिरावट जरूर होगा, क्योंकि बैंक निफ्टी एक तो ओवरबॉट जोन पर चल रहा था कुछ टाइम पहले, उसके साथ साथ ये सारे REPO RATE HIKE वगैरह जो कि इसका सबसे बड़ा इंपैक्ट आता है आपका जो कि फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर के अंदर। तो एक तो हो गया फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर, दूसरा सेक्टर हो गया आपका आईटी सेक्टर, जो कि आज हमें गिरावट देखने को मिला। Infosys भी अपना फिफ्टी टू वीक्स लो टच किया। तो बैंक निफ्टी की आज की आप देख सकते हो ये जो रेल लाइन के ऊपर आज पैटर्न पे बना के चल रहा था, तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो स्ट्रांगली रेजिस्टेंस नेक्स्ट जो यहाँ पे लेवल निकल कर है चालीस हज़ार सात सौ पचास के आसपास, ठीक है, चालीस हज़ार सात सौ पचास। तो इस लेवल पे काफ़ी रेजिस्टेंस फेस कर सकते हो। तो ऐसे सिचुएशन पे मैं आपको बोलूँगा बैंक निफ्टी के लिए ध्यान से सुनना, बैंक निफ्टी का भी पूरा पूरा नेचर रहेगा कि चालीस हज़ार पाँच सौ का लेवल के ऊपर रहने के लिए। लोअर साइड में अगर आपको इसी लेवल के आसपास मिल जाता है शुरुआत के समय पे, तो बैंक निफ्टी के अंदर भी आप एक कॉल का ऑप्शन बाई कर सकते हो, बढ़िया आपको दो ढाई सौ पॉइंट का आराम से ट्रेड मिल जाएगा, ठीक है, ऊपर की तरफ। बट इन केस ऐसा ना हो के अगर बैंक निफ्टी के अंदर दोस्तों ये लेवल ब्रेक होता है तो उस केस में डेफिनेटली हम एक यहाँ पे पुट की ऊपर भी यहाँ पे स्विच करना चाहेंगे अगर ये लेवल ब्रेक हो गया। क्यों ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि ये जो लेवल था चालीस हज़ार पाँच सौ, इसके पहले भी हमने देखा था स्ट्रांगली रेजिस्टेंस फेस किया था। तो जिस बेस से आज की डेट पे यही लेवल पे एक स्ट्रांगली सपोर्ट भी मिल रहा है बैंक निफ्टी को। अनफॉर्चुनेटली ये लेवल ब्रेक हो गया तो काफ़ी नीचे तक जा सकता है। बट ऊपर की साइड में अगर हम बात करें तो बैंक निफ्टी के लिए जो इंपॉर्टेंट कॉल का ऑप्शन रहेगा वो रहेगा आपका जो कि चालीस हज़ार आठ सौ। अगर कल चालीस हज़ार आठ सौ के ऊपर बैंक निफ्टी निकल जाता है तो उस केस में लगभग इकतालीस हज़ार या इकतालीस हज़ार समथिंग तक बैंक निफ्टी जाने का चांस है। तो ये कुछ ऑप्शन मैं आपको बता दिया। बाकी दोस्तों खुद प्रॉपर एनालाइज करना, स्टडी करना, उसके बाद ही इन्वेस्ट करना और चैनल को सब्सक्राइब करके रखना और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।
तो दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका डीमैट अकाउंट बन जाएगा।